हाई दिस इस पारितोस और वाचिंग आई स्पीक अबाट मनी आज आम इस वीडियो में बात कर रहे हैं कि पारितोस मुझे एक S.I.P. स्टार्ट करनी है उस S.I.P. कितना रखूं क्या मैं 7,000 रुप महिने के S.I.P. करूं क्या मैं 10,000 रुप महिने के S.I.P. करूं प्रशनेशन होनी चाहिए कि आप ये पैसा क्यों लगा रहे हो इसके लिए यू नीड टो क्रेट गोल सीट आपको पता होना चाहिए कि मैं आज जो इंवेस्टमेंट कर रहा हूं वह मैं कोई एक रैंडम नंबर नहीं ले सकता आइन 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 नो मैनी पीपिल आई सब्सक्राइब कर रहा हूं उसके लिए साथ हजार रुपे महिने की ही सब्सक्राइब करनी होगी आप लोगों के लिए मैंने ओल्रेडी गोल सीट बनाई होई है लाइक माल लिजे हलंकि रिटायर्मेंट के लिए मैंने ओल्रेडी एक वीडियो बनाई हुई है माल लिजे की मेरे को 10,000 रुपे महिने की सर में 10,000 रुपे महिने की सब्सक्राइब कर रहा हूं जिसमें आम एक्सपेक्टिंग रिटर्ण ओफ 10 परसेंट 20 साल यह कंटीन्य करूआ तो उस हिसाब से मेरा लगबग 1.1 CR एमॉंट रेडी होगा बट माल लिजे आप 40,000 रुपे का आपका मंतली एक्सपेंसिस है तो साल का आपका हुआ चाल्ला कर 40,000 इंफलेशन हमने कंसिडर करा 6 परसेंट आपकी एज है माल लिजे मेरा एज है 33 years I am expecting कि 60 years में रिट 2.87 CR बट अगर आप एक रैंडम नंबर ले रहे होगी सिप 15,000 रबे महिने के साथी कर ली तो उसे साब से तो यू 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 can make a only the capital of 1.1 CR तो जो ये एक्सस जो आपको चाहिए था यू नीड तो आप कंपन्स आप कंप्रोमाइस करोगे जब आपको रिटार्मेंट के आप सिर्फ अपनी रिटार्मेंट लाइफ को कंप्रोमाइस करोगे जो भी मैं मंतली इंवस्मेंट कर रहा हूं कोई भी स्पेसिफिक गोल उसके पीछे रीजन क्या है जब आपको एक रीजन समझ में आता है तो आप उसके लिए तयारी करते हो उसके लिए कैल्कुलेशन क लिए तो यू नीड तो क्रेट अब जैसे इस हिसाब से जैसे लाइक की 40,000 रुपीस मेरा मंतली इंवस्मेंट है तो मुझे पता है कि मेरे को आच 14,000 रुपे मंतली इंवस्मेंट करना है अगर मैं रेटायर्मेंट को टार्गेट कर रहा हूं एक रेंडम नंबर मैं नहीं नहीं ले सकता अब रेटायर्मेंट के लिए तो हालंकि मैंने एक पुरानी वीडियो में बनाया हूं इसमें रेटायर्मेंट प्लानिंग पुछ तरह से डिसकर्स करिए अब दूसरा गोल हो सकता है आपका शोर्टरम गोल जैसे माल लिजे कि सर मुझे पास साल के बाद घर बनवाना है या हाउस कंस्ट्रक्शन का काम है या मुझे कार लेनी है सर मेरी सादी है उसके लिए मुझे पैसा क्यों बता रहा हूं तो इस हिसाब से जो मेरा इंफलेशन के साथ मैं कंसिडर करते है तो मुझे 23,000 रुपे महिने की monthly investment करनी होगी अब देखो गाइस अब यहां पर हम जब बना रहे हैं जब हमें पता है कि मुझे कितना monthly investment करना है कितने समय के बाद यह goal जिस purpose के लिए पैसा लगा रहा हूं कितने समय के बाद यह पैसा चाहिए तो अब मुझे पता है कि मेरी asset allocation क्या होने चाहिए जब मैं बात कर रहा हूं short term goal कि 5 साल के बाद यह पैसा मुझे चाहिए तो I can't take the risk of equity because if I am contributing monthly monthly SIP in equity fund or at the time of fifth year जब मुझे पैसा चाहिए house construction के लिए 15,00,00 रुपे तो उस से में मार्केट crash हो गया कुछ भी event हो गया कुछ भी anything can happen in a equity in a very short period of time तो it is very risky तो आपको चाहिए ता पंदरा लाग रुपे और उस समय माल लिजिए because of the market correction आपके पास हुआ बारा लाग रुपे fund value हुई बारा लाग रुपे तो तीन लाग रुपे आपको बोरो करना पड़ेगा and we are making a financial plan और we are targeting और we are investing over money so that हमको बोरो ना करना पड़े ये पैसा that is the reason you need to create a goal seat आपको पता होना चाहिए कि मेरा investment कितना करना है और कितने समय के लिए करना है जब अपना goal seat आप बनाते हो तो आपको दो चीज़े clear होती है एक तो आपको पता होजा कि मुझे monthly investment कितना करना है कितने समय के लिए करना है और कौन सी asset class में रखना है आपको day one से आज मैं अगर एक रुपा भी लगा रहा हूँ या एक लाग रुपी भी लगा रहा हूँ है डोक्टर की marriage भी हो सकती है vacation भी गोल हो सकता है तो मेरे को इंफ्लेशन कंसीडर कर रहा हूँ छे परसन के साफ से तो वसे साफ से जो रिएल रेट ओफ रिटन है डैट इस दी वन पॉइंट नाइन तो मुझे आज की देट में जो मंतली इंवेस्टमेंट करना होगा ताकि मेरे हाथ में पास साल के बाद पंदरा लाग रुपे के करीब का amount ready हो विद्धी इंफ्लेशन एड़्जस्टेड तो वह लगबग 20,840 रुपे मंतली की साइपी करनी पड़ेगी और क्योंकि यहां पे मैं आट परसंट रिटरन कंसिडर कर रहा हूं क्योंकि मैं रिस्क जादा नहीं ले सकता को कि मेरा दोरेशन शोर्ट है डाट इस दरीजन अगर ठीक है अगर पंदरा का चोदा लाग हो गया आम वेरी मच ओके बिकोस मेरे पास एक एक्स्ट्रा एक्सस मनी पड़ी है आइकन अरेंज इट तो आइकन गो विद्धी बैलन्स एड्वांटेज और हाइबृड कैटेगरी तो वहां पर आइकन एक्सपेट एन परसंट रिटरन तो मुझे 22,000 रुप महीने के साइपी करनी होगी तो यह मेर सीट मैंने आप लोगों के लिए बनाई है आज से कोई भी इन्वस्ट्मेंट कर रहे हो चाहिए आप एक रुपा लगा रहे हो चाहिए वह एक लाग रुपे लगा रहे हो हर पैसे का एक परपस एक डेस्टीनेशन होना चाहिए कि यह मैं क्यों लगा रहा हूं रिटायर्म करके ना आपका गोल परपस होता है ना ही आप एक वेल्ट कर पाते हो आप ऐसी वेल्ट का करोगे क्या कि आपको रिटायर्मेंट के टाइम पर चाहिए रहा टू पॉइंट 20 लग रुपए 10,000,000 रुपए का आपको लॉन लेना पड़ रहा है तो आपको ऐसा ऐसे करने का फाइदा क्या अन्वीचमैंन खरने का कैव unlॉट मेंटे सब्सक्रायर्म जब आपको पता है कि आपका फाइदा क कहा रहा है यह इच्षपरी जारहरा है कितने duration के लिए करने वाला हूं और मेरी asset class क्या है और asset class तभी clear होती है जब आप अपनी gold sheet पर काम करते हो तो यह मैंने आप लोगों के लिए बनाए हुए है इसमें सिर्फ आप अपने हिसाब से specifically details mention कर सकते हो तो आज के लिए इतने ही था I believe यह वीडियो पसंद आई होगी अ video I'll make a comprehensive financial planning video जिसमें मैं हर goals के बारे में हर goal specific goals के बारे में वीडियो में बात करूं साथ ही में उस पर live video sessions भी रखूंगा so that जितने भी लोग यहां पर है camera के side वो उन सबके specific goal के बारे में बात कर सके we'll create a different video I'm just rating a 700 likes once I receive a 700 likes मुझे लगेगा कि हां लोग financial planning में अपना interest दिखा रहे है they want to know about the financial plans तो I'll make a video until नहीं जब तक मुझे अभी काफी हद तक active है और आगे जाके काफी नए चीज़े आ रही है तो Instagram और Telegram दोनों का link नीचे है तो नए वीडियो में मिलेंगे फिर नए topic के साथ तब तक लिए धन्यवाद और yes goal sheet में description में डाल रहा हूं